हाँ तो फ्रेंड्स देखिए, जैसे ही एग्जाम हुआ है ख़त्म, इंग्लिश का पेपर जो बीए ऑनर्स इंग्लिश किए हैं, ठीक ना, जिन्होंने इंग्लिश ऑनर्स लिया है उनके लिए सेकंड सेमेस्टर का पेपर जो है कोर थ्री है ये, ठीक, English paper honours core three है। देखिए किस प्रकार का क्वेश्चन आते हैं, आपको अगर देना है या फिर किसी फ्रेंड को तो शेयर कर दीजिएगा। क्लास तो मैं बता दूं सेकंड सेमेस्टर, ठीक, core paper three किस समय एग्जाम यह है, ये 2020-21 फरवरी महीना में, एक फरवरी 2021 में एग्जाम हुआ है, ठीक, डेट भी बता दिया। अब देखिए टाइम, यहाँ पे आपको सबसे पहले बात बता दूं कि टाइम आपको तीन घंटे दिए जाते हैं, ठीक, फर्स्ट सिटिंग या सेकंड सिटिंग। फर्स्ट सिटिंग होगा तो दस से एक, सेकंड सिटिंग में दो से पाँच। फुल मार्क्स अस्सी होंगे, बीस मार्क्स कॉलेज की तरफ से, आपको रिटर्न अस्सी मार्क्स ही लाने और बीस आपको कॉलेज की तरफ से मिल जाएंगे। यह पूरा का पूरा पेपर तीन खंडों में बटा हुआ है, यानी ग्रुप ए, बी और सी में। तो ग्रुप ए में चालीस मार्क्स का है, जिसमें से आपको केवल चार ही क्वेश्चन बनाने हैं। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है आंसर एनी फोर क्वेश्चन, ठीक ना, यानी कि आपको चार ही बनाने हैं। और यहाँ पे सजेस्ट बताया गया है कि ध्यान से सुनिएगा, क्या बताया गया है कि आपको एक सौ पचास शब्दों में ही इसका उत्तर देना, उससे ज़्यादा नहीं, ठीक। एक प्रश्न का उत्तर एक सौ पचास शब्द में ही दें, उससे ज़्यादा नहीं दें। दे सकते हैं लेकिन उससे ज़्यादा देंगे तो कोई फायदा ही नहीं होगा, ठीक। अब देखिए हैंड राइटिंग बना के अगर आप एक सौ पचास शब्दों में दे देते हैं, ब्यूटीफुल हैंड राइटिंग बना के, तो मैं यकीन के साथ बोल रहा हूँ आपको दस में आठ मार्क्स मिल जाएंगे। देखिए कितने क्वेश्चन दिए हैं खंड ए में, यानी कि ग्रुप ए में आपको दे दिए छः क्वेश्चन, छः में से आपको कितने बनाने हैं, चार ही बनाने हैं, हो गए। अब देखिए ग्रुप बी, ग्रुप बी में कितने मार्क्स का है, थर्टी मार्क्स, यानी कि तीस नंबर के हैं, आपको तीस मार्क्स के हैं और तीस में से आपको कितने बनाने हैं, दो, केवल दो ही क्वेश्चन बनाने हैं, दोनों क्वेश्चन पंद्रह पंद्रह मार्क्स के हैं, ठीक। यहाँ पे देखिए फिफ्टीन मार्क्स के हैं वन क्वेश्चन, तो आपको दो बनाने हैं और या यानी कि और करके दिया है, आप ये क्वेश्चन बनाएं ऊपर वाला या फिर नीचे वाला। फिर एट नंबर में आप ऊपर वाला बना सकते हैं या फिर नीचे वाला। तो चार में से आपको दो ही बनाने हैं, लेकिन हाँ इसमें से एट नंबर या सेवन नंबर में, ठीक, आप समझ गए होंगे। उसके बाद नाइन नंबर में भी दे दिए, देखिए तीन क्वेश्चन दे दिए, तीन में से केवल आपको दो ही बनाने हैं पंद्रह पंद्रह मार्क्स के। आप यहाँ पे मैं वर्ड लिमिट बता दूं, इन्होंने तो नहीं बताया है, लेकिन क्या है कि पंद्रह मार्क्स में आप तीन पेज में उत्तर दें तो आपका सारा आ जाएगा, बारह मार्क्स आ जाएगा अगर आप अच्छे से लिखते हैं तो, ठीक, हैंड राइटिंग के साथ। ग्रुप सी, ग्रुप सी में कितने मार्क्स के हैं, टेन मार्क्स, यानी कि दस मार्क्स के हैं, सारा का सारा ऑब्जेक्टिव है, यानी कि ऑप्शनल, ठीक। देखिए यहाँ पे लिखा है answer all the multiple choice objective question, ठीक, गिवन बिलो। तो देखिए नीचे में सारा कुछ दिया है, ए बी सी आप अच्छे से एक बार नोट कर लें अपने नोटबुक के साथ अगर आपको एग्जाम देना है फिलहाल में तो, ठीक। डी, ई, एफ और जी, ठीक, सारा कुछ दिखा दिया। और आपको एग्जाम किस प्रकार देना है, कितने पेज में आंसर देना है, ये मैं बताता रहा हूँ और इस वीडियो में भी काफ़ी आपको हेल्प कर दूँ। तो 5 अंक वाले उत्तर अदर आप पेपर जितने भी देते हैं ऑनर्स में, 5 अंक के लिए यानी कि 5 मार्क्स के लिए आपको एक पेज लिखने चाहिए। कितने पेज? एक पेज। और 10 मार्क्स के लिए आपको 2 पेज, 15 मार्क्स के लिए 3 पेज, 20 मार्क्स के लिए 4 पेज लिखने चाहिए, ठीक। एक मैं सामान्य सी बात बता रहा हूँ आपको जो जनरल होता है। अगर आप हैंडराइटिंग बना के इतने लिख देते हैं ना, तो मैं यकीन के साथ बोल रहा हूँ आपको 75 लाने से कोई नहीं रोक पाएगा, कोई नहीं यार, ठीक ना। और टू डी पॉइंट होना चाहिए और क्लियर हैंडराइटिंग में होना चाहिए आपका उत्तर। तो ये English honours second semester core paper 3 था, तो हमने देख लिया। आई होप, मैं उम्मीद तो कर ही सकता हूँ कि आपको यह वीडियो कुछ ना कुछ नॉलेज दी होगी। तो प्लीज़ चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। और अगर आपका कोई दोस्त अभी इंग्लिश ऑनर्स करने वाला है या फिर इंग्लिश ले रहा है, ठीक ना, ऑनर्स ले लिया है, तो प्लीज़ उन तक वीडियो शेयर कर दीजिएगा। Thank you. और कोई भी दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वैसे मैं यहाँ पे बहुत सारे आपको जानकारी के लिए बता दूं कि बहुत सारे competition exam, army, navy, air force और वगैरह वगैरह, I S, P C S के साथ ही 8, 9, 10, 11, 12 के सारे के सारे आपको ये जो है ना क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के पिछले वर्षों के प्रश्न पत्र मैंने उपलब्ध करा दी है अपने चैनल में, आप जाके देख सकते हैं। तो थैंक यू और अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा, क्योंकि जान है तो जहान है। पढ़िए और अपने हक के लिए लड़िए।